दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों मार्गदर्शन एनसीईआरटी श्रृंखला में आज की वीडियो में आप पढ़ेंगे ग्यारहवीं कक्षा के इतिहास, विश्व इतिहास के कुछ विषय का दूसरा अध्याय, लेखन कला और शहरी जीवन। इस अध्याय में हम जानेंगे मेसोपोटामिया की सभ्यता, उसके भूगोल और उसके बारे में विस्तार से, शहरीकरण और उसका महत्व, लेखन कला का विकास किस प्रकार से हुआ है, इन सब के बारे में। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो ग्यारहवीं कक्षा के इतिहास, विश्व इतिहास के कुछ विषय का दूसरा अध्याय, लेखन कला और शहरी जीवन। दोस्तों शहरी जीवन की जो शुरुआत है वो मेसोपोटामिया में हुई थी। फरात और दजला नदियों के बीच स्थित यह प्रदेश आजकल इराक गणराज्य का हिस्सा है। तो याद रखिएगा, मेसोपोटामिया सभ्यता दजला और फरात नदियों के बीच स्थित था और वर्तमान में ये इराक गणराज्य का हिस्सा है। मेसोपोटामिया की सभ्यता अपनी संपन्नता, शहरी जीवन, विशाल और समृद्ध साहित्य, गणित और खगोल विद्या के लिए प्रसिद्ध है। मेसोपोटामिया की लेखन प्रणाली और उसका साहित्य पूर्वी भूमध्य सागरीय प्रदेशों और उत्तर सीरिया और तुर्की में 2000 ईसा पूर्व के बाद फैला, जिसके फलस्वरूप उस समस्त क्षेत्र के राज्यों के बीच आपस में यहाँ तक कि मिस्र के फराओ के साथ मेसोपोटामिया की भाषा और लिपि में लिखा पढ़ी होने लगी। और यहाँ हम शहरी जीवन और लेखन के बीच के संबंधों की खोज करने का प्रयत्न करेंगे कि किस प्रकार से जो है कि मेसोपोटामिया की भाषा और लिपि में लिखा पढ़ी हुई थी, और ये हम जानेंगे कि लेखन की सतत परंपरा में क्या-क्या विकास हुए हैं। दोस्तों अभिलिखित इतिहास के आरंभिक काल में इस प्रदेश को मुख्यतः इसके शहरीकृत यानी दक्षिणी भाग को सुमेर और अक्कद कहा जाता था। 2000 ईसा पूर्व के बाद जब बेबीलोन एक महत्वपूर्ण शहर बन गया, तब दक्षिण क्षेत्र को बेबीलोनिया कहा जाने लगा। और लगभग 1100 ईसा पूर्व से जब असीरियाइयों ने उत्तर में अपना राज्य स्थापित कर लिया, तब उस क्षेत्र को असीरिया कहा जाने लगा। और उस प्रदेश की प्रथम ज्ञात भाषा सुमेरियन यानी सुमेरी थी। और धीरे-धीरे 2400 ईसा पूर्व के आसपास जब अक्कदी भाषी लोग यहाँ आ गए, तब अक्कदी ने सुमेरी भाषा का स्थान ले लिया और अक्कदी भाषा सिकंदर के समय यानी 326 से 323 ईसा पूर्व तक कुछ क्षेत्रीय परिवर्तनों के साथ फलती फूलती रही। और 1400 ईसा पूर्व से धीरे-धीरे अरमाइक, अ, जो है भाषा का भी प्रवेश हुआ और ये भाषा हिब्रू से मिलती जुलती थी और 1000 ईसा पूर्व के बाद व्यापक रूप से बोली जाने लगी थी और आज भी इराक के कुछ भागों में बोली जाती है। दोस्तों मेसोपोटामिया नाम जो है ये यूनानी भाषा के दो शब्दों मेसोस यानी मध्य और पोटोमैस यानी नदी से मिलकर बना है, इसलिए मेसोपोटामिया जो नाम है वो दजला और फरात नदियों के बीच के उपजाऊ धरती को इंगित करता है।
दोस्तों, मेसोपोटामिया में जो पुरातत्विक खोज हैं उनकी शुरुआत 1840 के दशक में हुई। यहाँ एक या दो स्थलों पर जैसे उरुक और मारी में उत्खनन कार्य कई दशकों तक चला। भारत में किसी भी स्थल पर इतने लंबे समय तक खुदाई की कोई परियोजना नहीं चली और इन खुदाइयों के फलस्वरूप आज हम इतिहास के स्रोतों के रूप में सैकड़ों की संख्या में इमारत, मूर्तियों, आभूषणों, कब्रों, औजारों और मुद्राओं का ही नहीं बल्कि हजारों की संख्या में लिखित दस्तावेजों का भी अध्ययन कर सकते हैं। यूरोप वासियों के लिए मेसोपोटामिया इसलिए महत्वपूर्ण था क्योंकि बाइबल के प्रथम भाग ओल्ड टेस्टामेंट में इसका उल्लेख कई संदर्भों में किया गया है। उदाहरण के लिए ओल्ड टेस्टामेंट की बुक ऑफ जेनियस में शिमार का उल्लेख है, जिसका तात्पर्य सुमेर ईंटों से बने शहरों की भूमि से है। और यूरोप के यात्री और विद्वज्जन मेसोपोटामिया को एक तरह से अपने पूर्वजों की भूमि मानते थे और जब इस क्षेत्र में पुरातत्विक खोज की शुरुआत हुई तो ओल्ड टेस्टामेंट के अक्षरशः सत्य को सिद्ध करने का प्रयास किया गया। 19वीं सदी के मध्य से मेसोपोटामिया के अतीत को खोजे जाने के उत्साह में कभी कोई कमी नहीं आई और 1873 में एक ब्रिटिश समाचार पत्र ने ब्रिटिश म्यूजियम द्वारा प्रारंभ किए गए खोज अभियान का खर्च उठाया, जिसके अंतर्गत मेसोपोटामिया एक ऐसी पट्टिका या टैबलेट की खोज की जानी थी जिस पर बाइबिल में उल्लिखित जल प्लावन की कहानी का अंकन था। 1960 के दशक तक ये समझा जाता था कि ओल्ड टेस्टामेंट की कहानियाँ अक्षरशः सही नहीं हैं, लेकिन ये इतिहास में हुए महत्वपूर्ण परिवर्तनों के अतीत को अपने ढंग से अभिव्यक्त करती हैं। धीरे-धीरे पुरातात्विक तकनीकें अधिकाधिक उन्नत और परिष्कृत होती गईं और इसके अलावा भिन्न-भिन्न पहलुओं पर ध्यान दिया जाने लगा और यहाँ तक कि आम लोगों के जीवन की भी परिकल्पना की जाने लगी। बाइबल की कहानियों की अक्षरशः सच्चाई को प्रमाणित करने का कार्य गौड़ हो गया और आगे के अनुभाग में हम जिन बातों पर चर्चा करेंगे इन्हीं अधिकांश परवर्ती अध्ययनों पर आधारित है। दोस्तों, बाइबल में क्या है? बाइबल के अनुसार यह जल प्लावन पृथ्वी पर संपूर्ण जीवन को नष्ट करने वाला था, किंतु परमेश्वर ने जल प्लावन के बाद भी जीवन को पृथ्वी पर सुरक्षित रखने के लिए नोआ नाम के एक मनुष्य को चुना। नोआ ने एक बहुत विशाल नाव बनाई और उसमें सभी जीव जंतुओं का एक एक जोड़ा रख लिया और जब जल प्लावन हुआ तो बाकी सब कुछ नष्ट हो गया, पर नाव में रखे सभी जोड़े सुरक्षित बच गए। ऐसी ही कहानी मेसोपोटामिया के परंपरागत साहित्य में भी मिलती है और इस कहानी के मुख्य पात्र को जीवशूद्र या उतानिपिष्टिम कहा जाता था। यहाँ पर देखिए, ये जो है मेसोपोटामिया, कहाँ पर बेबीलोन, उरुक और उर, ये दजला नदी और फरात नदी। यहाँ पर आप ये जो क्षेत्र देख सकते हैं ये दजला फरात नदियों के आसपास का क्षेत्र है, जहाँ पर मेसोपोटामी सब मेसोपोटामिया की सभ्यता का जो है अस्तित्व था। मेसोपोटामिया और उसका भूगोल। दोस्तों, इराक भौगोलिक विविधता का देश है। इसके पूर्वोत्तर भाग में हरे भरे ऊंचे नीचे मैदान हैं जो धीरे धीरे वृक्षादित पर्वत श्रृंखला के रूप में फैले गए हैं। साथ ही यहाँ स्वच्छ झरने और जंगली फूल हैं। यहाँ अच्छी फसल के लिए पर्याप्त वर्षा होती है और 7000 से 6000 ईसा पूर्व के बीच यहाँ पर खेती शुरू हो गई थी। उत्तर में ऊंची भूमि है जहाँ स्टेपी घास के मैदान हैं। यहाँ पशुपालन खेती की तुलना में आजीविका का अधिक अच्छा साधन है। सर्दियों की वर्षा के बाद भेड़ बकरियां यहाँ उगने वाली छोटी छोटी झाड़ियों और घास से अपना पालन पोषण करती हैं। पूरब में दजला की सहायक नदियां ईरान के पहाड़ी प्रदेशों में जाने के लिए परिवहन का अच्छा साधन है। दक्षिण भाग एक रेगिस्तान है और यही वह स्थान है जहां सबसे पहले नगरों और लेखन प्रणाली का प्रादुर्भाव हुआ। इन रेगिस्तानों में शहरों के लिए भरण पोषण का साधन बन सकने की क्षमता थी, क्योंकि दजला और फरात की नदियां उत्तरी पहाड़ों से निकलकर अपने साथ बारीक उपजाऊ मिट्टी लाती थीं। जब इन नदियों में बाढ़ आती अथवा इनके पानी को सिंचाई के लिए खेतों में लाया जाता, तब यह उपजाऊ मिट्टी वहां जमा हो जाती थी। यहाँ पर देखिए किस तरह से ये जो ग्रीन क्षेत्र है कृषि उत्पादकता का प्रदेश है। जो रेड डॉटेड बुक, जो रेड डॉटेड है वो वर्षा सिंचित कृषि योग्य की दक्षिणी सीमा और त्रिभुजा का जो है ये पर्वतों का क्षेत्र है। फरात नदी नदी जो है वो रेगिस्तान में प्रवेश करने के बाद कई धाराओं में बंटकर बहने लगती। कभी-कभी इन धाराओं में बाढ़ आ जाती है और पुराने ज़माने में ये धाराएं सिंचाई की नहरों का काम देती थीं। इनसे आवश्यकता पड़ने पर गेहूं, जौ और मटर या मसूर के खेतों की सिंचाई की जाती थी। रोम साम्राज्य सहित सभी पुरानी व्यवस्थाओं में दक्षिणी मेसोपोटामिया की खेती में सबसे ज़्यादा उपज देने वाले हुआ करते थी और वर्षा की कुछ कमी होती थी। खेती के अलावा भेड़ बकरियां स्टेपी घास के मैदानों पर पाली जाती थीं। यहाँ पर भारी मात्रा में मांस, दूध और ऊन मिलता था। इसके अलावा नदियों में मछलियों की कोई कमी नहीं थी। गर्मियों में खजूर के पेड़ खूब खजूर देते थे। लेकिन हमें ये सोचने में गलती नहीं करनी चाहिए कि शहरों का विकास केवल ग्रामीण समृद्धि के बल पर ही हुआ था। इसका विकास अन्य कारकों के विषय में हम आगे देखते हैं। शहरीकरण का महत्व क्या है? दोस्तों, मेसोपोटामिया के जो प्राचीनतम नगरों का निर्माण कांस्य युग लगभग तीन हजार ईसा पूर्व में शुरू हो गया था। कांसा तांबे और रांगे के मिश्रण से बनता है और कांसे के इस्तेमाल का मतलब है कि ये धातुएं दूर दूर से मंगाई जाती थीं। बढ़ई का सही काम करने, मनकों में छेद करने, पत्थर की मुद्राएं उकेरने, फर्नीचर में जड़ने, सीपियां काटने आदि के कामों के लिए धातु के औजारों की जरूरत पड़ती थी।
और मेसोपोटामियाई हथियार भी कांसे के ही होते थे, जैसे भालों की नोक कांसे की बनी होती थी, जिनको हम आगे देखेंगे। शहरीकरण का महत्व क्या है? दोस्तों, शहर जो हैं बड़ी संख्या में लोगों के रहने के स्थान नहीं होते। इसके अलावा किसी अर्थव्यवस्था में खाद्य उत्पादन के अतिरिक्त अन्य आर्थिक गतिविधियां विकसित होने लगती हैं, तब किस किसी एक स्थान पर जनसंख्या का घनत्व तो बढ़ जाता है और इससे कस्बे पनपने लगते हैं। और ऐसी परिस्थिति में लोगों का कस्बों में इकट्ठे रहना उनके लिए फ़ायदेमंद सिद्ध होता है, विशेषतः इसलिए क्योंकि शहरी अर्थव्यवस्थाओं में खाद्य उत्पादन के अलावा व्यापार, उत्पादन और तरह-तरह की सेवाओं की भूमिका होती है। नगर के लोग आत्मनिर्भर नहीं रहते, उन्हें नगर या गांव के अन्य लोगों द्वारा वस्तुओं द्वारा उत्पादित की जाने वाली सेवाओं पर आश्रित होना पड़ता है। उनमें आपस में बराबर लेन देन होता है, यानी एक पत्थर की मुद्रा बनाने वाले को पत्थर उकेरने के लिए कांसे के औजारों की जरूरत पड़ती है। वह स्वयं ऐसे औजार नहीं बना सकता और यह भी नहीं जानता कि मुद्राओं के लिए आवश्यक रंगीन पत्थर कहाँ से मिले। तो ये सारी चीज़ें पारस्परिक आदान प्रदान शहरीकरण के महत्व को दर्शाता है। दोस्तों, वारका शीर्ष आइए देखते हैं क्या है। तीन हजार ईसा पूर्व में उरूक नगर में स्त्री का यह शीर्ष एक सफ़ेद संगमरमर को तराश कर बनाया गया था। इसकी आंखों और भौहों में क्रमशः नीले लाजवर्त और सफ़ेद सीपी और काले डामर की जड़ाई की गई थी। सिर के ऊपर एक खांचा बना हुआ था और जो शायद गहना पहनने के लिए बनाया गया हो। ये मूर्तिकला का एक विश्व प्रसिद्ध नमूना है। इसके मुख, ठोड़ी और गालों की सुकोमल सुंदर बनावट के लिए इसकी प्रशंसा की जाती है। यह ऐसे कठोर पत्थर में तराशा गया है जिसे काफ़ी दूरी से लाना पड़ा होगा और पत्थर लाने से लेकर इस मूर्ति के निर्माण में और किन-किन विशेषज्ञों का योगदान रहा होगा। शहरों में माल की आवाजाही। दोस्तों, मेसोपोटामिया में जो है खाद्य संसाधन चाहे कितने भी समृद्ध रहे हों, उसके यहाँ खनिज संसाधनों का अभाव था। दक्षिण के अधिकांश भागों में औजार, मोहर और आभूषण बनाने के लिए पत्थरों की कमी थी। इराकी खजूर और पोपलार के पेड़ों की लकड़ी गाड़ियों के लिए, नाव बनाने के लिए कोई खास अच्छी नहीं थी और औजार, पात्र या गहने बनाने के लिए कोई धातु वहाँ उपलब्ध नहीं थी। इसके अलावा ये लोग खाड़ी पार के देशों से पत्थर, सोना, चांदी मंगाते थे। इन वस्तुओं को नियमित रूप से आदान प्रदान तभी संभव होता इसके लिए जब कोई सामाजिक संगठन हो जो विदेशी अभियानों और विनिमय को निर्देशित करने। दक्षिणी मेसोपोटामिया के लोगों ने ऐसे संगठन स्थापित करने की शुरुआत की जो व्यापार आदि में जो है निरंतरता बनाए रखे। दोस्तों, शिल्प, व्यापार और सेवाओं के अलावा कुशल परिवहन की व्यवस्था भी शहरी विकास के लिए महत्वपूर्ण है। भारवाही पशुओं की पीठ पर रखकर या बैलगाड़ियों में डालकर शहरों में अनाज या काठ कोयला ले जाना बहुत कठिन होता है क्योंकि उसमें बहुत समय लगता है और पशुओं के चारे इत्यादि पे काफ़ी खर्च आता है।
शहरी अर्थव्यवस्था इसका बोझ उठाने के लिए सक्षम नहीं होती, इसलिए इस परिवहन का सबसे सस्ता तरीका जल मार्ग होता है। अनाज के बोरों से लदी हुई नावें या बजरे नदी की धारा अथवा हवा के वेग से चलते हैं, जिसमें कोई खर्च नहीं लगता। जबकि जानवरों से माल ढुलाई की जाए तो उन्हें चारा खिलाना पड़ता है। पुराने मेसोपोटामिया की नहरें और प्राकृतिक जलधाराएं छोटी बड़ी बस्तियों के बीच माल परिवहन का अच्छा मार्ग थी। दोस्तों, ये देखिए कि किस तरह से कि फरात नदी उन दिनों व्यापार के लिए विश्व मार्ग के रूप में प्रसिद्ध थी। अब आइए देखते हैं शहरीकरण के बाद लेखन कला का विकास। दोस्तों, सभी समाजों के पास अपनी एक भाषा होती है जिसमें उच्चरित ध्वनियाँ अपना अर्थ प्रकट करती हैं। इसे मौखिक या शाब्दिक भावाभिव्यक्ति कहते हैं। लिखना जो है वो मौखिक भावाभिव्यक्ति से उतना अलग नहीं है जितना हम अक्सर सोचते हैं। जब लेखन या लिपि के बारे में बात की जाती है तो उसका अर्थ है उच्चरित ध्वनियाँ जो दृश्य संकेतों या चिन्हों के रूप में प्रस्तुत की जाएं। यहाँ पर देखिए, मेसोपोटामिया में जो पहली पट्टिकाएं या टैबलेट पाई गई हैं वे लगभग बत्तीस सौ ईसा पूर्व की हैं और उनमें चित्र जैसे चिन्ह और संख्याएं दी हैं। वहाँ बैल, मछली और रोटियों आदि को पाँच हज़ार सूचियाँ मिलती है, जो वहाँ के दक्षिणी शहर उरूक के मंदिरों में आने वाली और वहाँ से बाहर जाने वाली चीज़ों की होंगी। स्पष्टतः लेखन कार्य तभी शुरू हुआ होगा जब समाज को अपने लेन देन का अस्थायी हिसाब रखने की जरूरत पड़ी, क्योंकि शहरी जीवन में लेन देन अलग-अलग समय पर होते थे, उन्हें करने वाले भी कई लोग होते थे और शायद सौदा भी कई प्रकार के माल के बारे में होता था। यहाँ पर देखिए बैल का चित्र दिया गया है। यहाँ पर देखिए अनाज और मछलियों का चित्र है। यहाँ पे संख्याएं और नाव दिए गए हैं। तो किस प्रकार से लेखन कला का विकास शुरू हुआ होगा आप उसके बारे में सोच सकते हैं। यहाँ पर देखिए एक चिकनी मिट्टी की पट्टिका जो दोनों ओर कीलाक्षरों में लिखी गई है, यह गणितीय अभ्यास है और पट्टिका के अग्रभाग में सबसे ऊपर एक त्रिभुज और उसके आर पार कुछ रेखाएं अंकित हैं और ये अक्षर मिट्टी में दबाकर अंकित किए गए हैं। तो किस प्रकार से लेखन की शुरुआत हुई थी। क्यूनिफॉर्म क्या होता है दोस्तों? कीलाकार या लैटिन शब्द क्यूनियस, जिसका अर्थ खूंटी और फार्मा होता है, जिसका आकार से बना होता है। देखिए किस तरह से लिखने का जो शुरुआत हुआ था, ये लगभग छब्बीस सौ ईसा पूर्व के आसपास जो वर्ण या अक्षर थे वो कीलाकार हो गए। भाषा सुमेरियन थी। अब लेखन का इस्तेमाल हिसाब किताब रखने के लिए ही नहीं बल्कि शब्दकोश बनाने, भूमि के हस्तांतरण को कानूनी मान्यता देने, राजाओं के कार्यों का वर्णन करने और कानून में उन परिवर्तनों को उद्घोषित करने के लिए किया जाने लगा जो देश की आम जनता के लिए बनाए जाते हैं। दोस्तों, मेसोपोटामिया की सबसे पुरानी ज्ञात सुमेरियन का स्थान चौबीस सौ ईसा पूर्व के बाद धीरे-धीरे अक्कदी भाषा ने ले लिया और अक्कदी भाषा में कीलाकार लेखन का रिवाज ईस्वी सन की पहली शताब्दी अर्थात दो हज़ार से अधिक वर्षों तक चलता रहा।
लेखन प्रणाली। दोस्तों, जिस ध्वनि के लिए कीलाक्षर या कीलाकार चिन्ह का प्रयोग किया जाता था वह अकेला व्यंजन या स्वर नहीं होता था, जैसे अंग्रेजी वर्णमाला में यम या ए, लेकिन अक्षर होते थे जैसे पुट, ला और इन। इस प्रकार मेसोपोटामिया के लिपिक को सैकड़ों चिन्ह सीखने पड़ते थे। उसे गीली पट्टी पर उसके सूखने से पहले लिखना होता था और लेखन कार्य के लिए बड़ी कुशलता की आवश्यकता होती थी, इसलिए लिखने का काम बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता था। साक्षरता, तो मेसोपोटामिया के बहुत कम लोग पढ़ लिख सकते थे। न केवल प्रतीकों या चिन्हों की संख्या सैकड़ों में थी, बल्कि ये अधिक पेचीदा भी थे। अगर राजा स्वयं पढ़ सकता था तो यह चाहता था कि प्रशस्तिपूर्ण अभिलेखों में उन तथ्यों का उल्लेख अवश्य किया जाए। एक अधिकारी द्वारा राजा को लिखा गया पत्र उसे पढ़कर सुनाया जाता था, इसलिए उसकी शुरुआत इस तरह से होती थी कि मेरे अमुक मालिक को उनका अमुक सेवक निवेदन करता है, मुझे सौंपे गए काम को मैंने पूरा कर दिया है। तो दोस्तों, सृष्टि के बारे में लिखे गए एक लंबे पौराणिक काव्य के अंत में यह लिखा गया है कि इन काव्य पंक्तियों को सदा याद रखा जाए और बड़े बूढ़े लोग इन्हें छोटों को पढ़ाएं, बुद्धिमान और विद्वान लोग इन पर चर्चा करें और पिता इन्हें अपने पुत्रों के लिए बार बार दोहराएं। यहाँ तक कि ग्वालों के कान भी इन पंक्तियों को सुनने के लिए सदा खुले रहें। लेखन का प्रयोग। दोस्तों, शहरी जीवन, व्यापार और लेखन कला के बीच संबंधों को उरूक के एक प्राचीन शासक इनमर्कर के बारे में लिखे गए एक सुमेरियन महाकाव्य में स्पष्ट किया गया है कि मेसोपोटामिया की परंपरागत कथाओं के अनुसार उरूक एक सुंदर शहर था जिसे अक्सर केवल शहर कहकर पुकारा जाता था। सुमेर के व्यापार की पहली घटना को इनमर्कर के साथ जोड़ा जाता है और उस महाकाव्य में कहा गया है कि उन दिनों व्यापार क्या होता है कोई नहीं जानता था। इनमर्कर अपने शहर में एक सुंदर मंदिर को सजाने के लिए लाजवर्द और अन्य बहुमूल्य रत्न धातुएं मंगाना चाहता था। इस काम के लिए उसने अपने एक दूत को अरट्टा नामक एक सुदूर देश के शासक के पास भेजा। दूत ने राजा के आदेश का पालन किया। रात में वह चांद तारों की रोशनी और उनसे सूचित दिशा के अनुसार और दिन में सूरज के बताए मार्ग पर आगे बढ़ता गया। वह रास्ते में आने वाले ऊंचे ऊंचे पहाड़ों को लांघने के लिए ऊपर चढ़ता और उतरता रहा। जब वह पहाड़ पर था तो पहाड़ की तलहटी में रहने वाले सूसा नगर के लोगों ने उसे छूट छोटे चूहों की तरह नमस्कार किया। उसने पांच पर्वतमालाएं, छह पर्वतमालाएं और फिर सात पर्वतमालाएं पार की। दूर अरट्टा के मुखिया से लाजवर्द या चांदी नहीं ला पाया और उसे बारंबार लंबी यात्राओं के उपरांत खाली ही हाथ लौटना पड़ा। उसके बावजूद वह अरट्टा के मुखिया से चांदी प्राप्त करने के लिए उसको उरुक के राजा की ओर से तरह तरह की धमकियां और आश्वासन देता रहा। अंत में दूत इतना चकरा गया कि अपनी बात को सही तरह से व्यक्त नहीं कर पाया और उसने इनमर्कर के संदेशों को घालमेल कर दिया।
और तब राजा एनमरकर ने अपने हाथ से चिकनी मिट्टी की पट्टिका बनाई और उस पर शब्द लिख दिए। उन दिनों मिट्टी पर शब्द लिखने का रिवाज नहीं था। जब लिखी हुई पट्टिका दूत ने अरट्टा के शासक के हाथों में दी तो उसने उसकी जांच की। उच्चारित शब्द कील यानी कीलाकार शब्द थे। उसे देखते ही उसकी त्योरियां चढ़ गईं। उसने पट्टिका पर नज़र गड़ाए रखी। इस घटना को शाब्दिक रूप से सत्य नहीं माना जाना चाहिए, लेकिन उससे ये निष्कर्ष निकाला जा सकता है कि मेसोपोटामिया की विचारधारा के अनुसार सर्वप्रथम राजा ने ही व्यापार और लेखन की व्यवस्था की थी। और यह काव्य हमें ये भी बताता है कि लेखन कार्य सूचना इकट्ठे करने और दूर-दूर भेजने का साधन तो था ही, साथ ही उसे मेसोपोटामिया की शहरी संस्कृति की उत्कृष्टता की भी झलक मिलती है। आइए जानते हैं दक्षिण मेसोपोटामिया का शहरीकरण, मंदिर और राजा। दोस्तों, 5000 ईसा पूर्व से दक्षिणी मेसोपोटामिया में बस्तियों का विकास होने लगा था। इन बस्तियों में कुछ ने प्राचीन शहरों का रूप ले लिया और ये शहर कई तरह के थे। पहले वे जो मंदिरों के चारों ओर विकसित हुए, दूसरे जो व्यापार के केंद्रों के रूप में विकसित हुए और शेष शाही शहर थे, जिसमें से पहली दो श्रेणियों के शहरों पर चर्चा करेंगे। बाहर से आकर बसने वाले लोगों ने अपने गांव में कुछ चुने हुए स्थानों या मंदिरों को बनाना या उनका पुनर्निर्माण किया शुरू किया। सबसे पहला ज्ञात मंदिर एक छोटा सा देवालय था जो कच्ची ईंटों का बना हुआ था। मंदिर विभिन्न प्रकार के देवी देवताओं के निवास होते थे। तो विभिन्न प्रकार के, जैसे उर जो चंद्र देवता था, इनान्ना जो प्रेम और युद्ध की देवी थी, ये मंदिर ईंटों से बनाए जाते थे और समय के साथ साथ बड़े होते गए। देवता पूजा का केंद्र बिंदु होता था। लोग देवी देवता के लिए अन्न, दही, मछली लाते थे। और दोस्तों, आराध्य देव सैद्धांतिक रूप से खेतों, मत्स्य क्षेत्रों और स्थानीय लोगों के पशुधन का स्वामी माना जाता था। जमीन प्राकृतिक उपजाऊपन होने के साथ साथ कृषि कई बार संकटों में घिर जाती थी और फरात नदी की प्राकृतिक धाराओं में किसी वर्ष बहुत ज़्यादा पानी आता था, फसलों को डुबा देता था। कई बार धाराएं अपना रास्ता भी बदल लेती थीं और कई बार खेत सूखे रह जाते थे। तो मेसोपोटामिया के इतिहास में गांव समय-समय पर पुनः स्थापित किए जाते थे और इन प्राकृतिक विपदाओं के अलावा कई बार मानव निर्मित समस्याएं भी आ खड़ी होती थीं। जो लोग इन धाराओं के ऊपरी इलाकों में रहते थे वे आसपास की जलधारा से इतना ज़्यादा पानी अपने खेतों में ले लेते थे कि धारा के नीचे की ओर बसे गांव को पानी ही नहीं मिलता था। देखिए, लगभग तीन हजार ईसा पूर्व में निर्मित एक मंदिर जिसका खुला हुआ आंगन, बाहरी भीतरी मुख भाग जो है ये चित्र में दिखाया गया है। दोस्तों, या तो किसी क्षेत्र में जब लंबे समय तक लड़ाई चलती थी तो जो मुखिया युद्ध जीतते थे या लड़ाई जीतते थे अपने साथियों और अनुयायियों को लूट का माल बांटकर खुश कर देते और हारे हुए समूह में से लोगों को बंदी बनाकर अपने साथ ले आते थे, उनको वो चौकीदार या नौकर बना लेते थे।
तो ऐसे जो था पुरानी सभ्यता में कैसे चलती गई, उस समय के विजेता मुखियाओं ने कीमती भेंटों को देवताओं पर अर्पित करना शुरू किया, जिससे कि समुदाय के मंदिरों की सुंदरता बढ़ गई। उन्होंने लोगों को उत्कृष्ट पत्थरों और धातुओं को लाने के लिए भेजा, जो देवता और समुदाय को लाभ पहुँचा सके और मंदिर की धन संपदा के वितरण का और मंदिरों में आने जाने वाली वस्तुओं का हिसाब किताब रखकर प्रभावी तरीके से संचालन कर सके। दोस्तों, हम पारस्परिक हितों को सुदृढ़ करने वाले विकास के एक ऐसे दौर की कल्पना कर सकते हैं जिसमें मुखिया ने लोगों के ग्रामीणों को अपने पास बसने के लिए प्रोत्साहित किया, जिससे कि वे आवश्यकता पड़ने पर तुरंत अपनी सेना इकट्ठी कर सकें और इसके अलावा लोग एक दूसरे के आसपास अधिक सुरक्षित महसूस कर सकें। सर्वेक्षण से पता चलता है कि 3000 ईसा पूर्व के आसपास जब उरुक नगर का 250 हेक्टेयर भूमि में विस्तार हुआ तो उसके कारण दर्जनों छोटे-छोटे गांव उजड़ गए और बड़ी संख्या में आबादी का विस्थापन हुआ। उसका ये विस्तार शताब्दियों बाद फले फूले मोहनजोदड़ो नगर से दुगुना था। और ये भी स्पष्ट है कि उरुक नगर की रक्षा के लिए उसके चारों ओर काफ़ी पहले ही एक सुदृढ़ दीवार बना दी गई थी। उरुक नगर बयालीस सौ ईसा पूर्व से 400 ईस्वी तक बराबर अपने अस्तित्व में बना रहा और उस दौरान 2800 ईसा पूर्व के आसपास वह बढ़कर 400 हेक्टेयर में फैल गया था। तो कुल मिलाकर ये जो विकास की प्रक्रिया कैसे चलती थी, देखिए कुल मिलाकर युद्धबंदी और स्थानीय लोगों को अनिवार्य रूप से मंदिर अथवा प्रत्यक्ष रूप से शासक का काम करना पड़ता था और इसके बदले उन्हें कुछ काम करने वाले लोगों के नाम उनको अनाज, कपड़े, तेल आदि दिए जाते थे। और इसके अलावा दोस्तों देखिए यहाँ पर इन मंदिरों में से एक मंदिर को बनाने के लिए 1500 आदमियों ने पाँच साल तक प्रतिदिन 10 घंटे काम किया था। शासक के हुक्म से आम लोग पत्थर खोदने में लगे थे, धातु खनिज डालने में लगे थे, मिट्टी को तैयार करने में लगे हुए थे। सैकड़ों लोगों को चिकनी मिट्टी के कोन बनाने पकाने के काम में लगाया जाता था। इन शंकुओं को भिन्न भिन्न रंगों में रंगकर मंदिरों की दीवारों में लगाया जाता था। तो दोस्तों ये जो था एक तरह से प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में भी एक युगांतकारी परिवर्तन था जो शहरी अर्थव्यवस्था के लिए बहुत ही उपयुक्त साबित हुआ। कुम्हार के चाक का निर्माण वहीं से हुआ और आगे चलकर इस चाक से कुम्हार की कार्यशाला में एक साथ बड़े पैमाने पर दर्जनों एक जैसे बर्तन आसानी से बनाए जाने लगे। दोस्तों मोहर क्या होता है? एक शहरी शिल्पकृति होती है। भारत में प्राचीन काल में देखा जाए तो पत्थर की मोहरें होती थीं जिन पर चिन्ह अंकित किए गए होते थे, लेकिन मेसोपोटामिया में पहली सहस्राब्दी ईस्वी पूर्व के अंत तक पत्थर की बेलनाकार मोहरें जो बीच में आर पार छिदी होती थीं, एक तीली लगाकर गीली मिट्टी के ऊपर घुमाई जाती थीं और इस प्रकार उनसे लगातार चित्र बनता जाता था। वो अत्यंत कुशल कारीगरों द्वारा उकेरी जाती थीं और कभी-कभी उनमें ऐसे लेख होते थे जैसे मालिक का नाम, उसके इष्ट देव का नाम और उसके पद और स्थिति। यहाँ पर देखिए पांच पुरानी बेलनाकार मोहरें और उनके छापे, प्रत्येक की छाप में क्या कीलाकार अंकित है यहाँ पर आप देख सकते हैं। आइए फिर से शहरी जीवन के ऊपर आते हैं। दोस्तों शहरी जीवन से ये पता चलता है कि नगरों की सामाजिक व्यवस्था में एक उच्च यानी संभ्रांत वर्ग का उदय हो चुका था। धन दौलत का ज़्यादा हिस्सा समाज के छोटे वर्ग में था और बहुमूल्य चीज़ें जो थीं जैसे आभूषण, सोने के पत्र, लाजवर्त, वाद्य यंत्र, सोने के सजावटी खंदर, ये विशाल मात्रा में उर में राजाओं और रानियों की कब्रों या समाधियों के साथ दफनाई गई मिली हैं। कानूनी दस्तावेज, विवाह, उत्तराधिकार आदि के मामलों से पता चलता है कि मेसोपोटामिया के समाज में एकल फैमिली को ही आदर्श माना जाता था। हालांकि एक शादीशुदा बेटा और उसका परिवार अक्सर अपने माता-पिता के साथ रहता था। पिता परिवार का मुखिया होता था और विवाह प्रक्रिया के विधि के बारे में कुछ जानकारी मिली है कि विवाह करने की इच्छा के बारे में घोषणा की जाती थी और वधू के माता-पिता उसके विवाह के लिए अपनी सहमति देते थे। उसके बाद वर पक्ष के लोग वधू को कुछ उपहार देते थे। विवाह की रस्म पूरी हो जाती थी, तब दोनों पक्षों की ओर से उपहारों का आदान प्रदान होता था। जो प्रक्रिया आज चल रही है ये दोस्तों, ये सदियों से चली आ रही है। यहाँ पर आइए, यहाँ पर एक नगर है, यहाँ पर आप देख सकते हैं एक नगर है जो कि उसका किस तरह से चित्र में इसका अंकन किया गया है कि कैसा होता था वो नगर, उनकी व्यवस्था कैसे होती थी। जब सबसे पहले खुदाई की गई तो उर मेसोपोटामिया का एक ऐसा नगर था जिसके साधारण घरों की खुदाई 1930 के दशक में सुव्यवस्थित ढंग से की गई। उसमें टेढ़ी मेढ़ी सकरी गलियां पाई गईं। इससे पता चलता है पहिए वाली गाड़ियां वहां अनेक घरों तक नहीं पहुंच सकती थीं। जल निकासी की भी व्यवस्था थी, घरों की छतों की भीतर की ओर ढलान होता था और वर्षा का पानी नालियों के द्वारा निकलता था। यहाँ पर देखिए नगरवासियों के लिए कब्रिस्तान भी था जिसमें शासक और साधारण जन की समाधियाँ पाई गईं, लेकिन कुछ लोग साधारण घरों में फर्शों के नीचे भी दफनाए हुए पाए गए हैं। पशु उपचारक क्षेत्र में एक व्यापारिक नगर। दोस्तों 2000 ईसा पूर्व के बाद मारी नगर शाही राजधानी के रूप में खूब फला फूला और मारी के दक्षिण में उस मैदानी भाग में स्थित नहीं है जहां खेती की पैदावार भरपूर होती थी, बल्कि वह फरात नदी की ऊर्ध्वधारा पर स्थित है। यहाँ पर देखिए कि ऊपरी क्षेत्र में खेती और पशुपालन के साथ चलते पशु चलते के लोग थे जो उस समय किसान और पशुचारक दोनों ही तरह के लोग होते थे, लेकिन उस क्षेत्र का अधिकांश भाग भेड़ बकरी चराने के काम में लिया जाता था। और पशुचारकों को जब अनाज, धातु और औजारों की जरूरत पड़ती, वे अपने पशुओं और उनके पनीर, चमड़ा और मांस आदि के बदले ये चीज़ें प्राप्त करते थे। गड़ेरिए और किसानों में झगड़े हो जाते थे और कई बार ऐसा होता था कि बस्तियों में रहने वाले लोग इन पशुचारकों का रास्ता रोक देते थे और उन्हें अपने पशुओं को नदी नहर तक नहीं ले जाने देते थे। मेसोपोटामिया के इतिहास पर नज़र डालें तो पता चलेगा वहाँ कृषि से समृद्ध हुए मुख्य भूमि प्रदेश में यायावर समुदाय के झुंड के झुंड पश्चिमी मरुस्थल से आते रहते थे। ये गडरिये गर्मियों में अपने साथ उपजाऊ क्षेत्र में बोए हुए खेतों में अपनी भेड़ बकरियां ले आते थे और ये समूह गड़ेरिये फसल काटने वाले मजदूरों अथवा भाड़े के सैनिकों के रूप में आते थे और समृद्ध होकर यहीं बस जाते थे। देखिए किस प्रकार से मेसोपोटामिया के देवी देवताओं का आदर नहीं किया जो लोग बाहर से आते थे, बल्कि स्टेपी क्षेत्र के देवता डैगन के लिए मारी नगर में एक मंदिर बनवाया और मेसोपोटामिया की सभ्यता और समाज, वहाँ की संस्कृति भिन्न भिन्न समुदाय के लोगों और संस्कृतियों के लिए खुली थी और भिन्न जातियों और समुदायों के लोगों के परस्पर मिश्रण से वहाँ की सभ्यता में जीवन शक्ति उत्पन्न हो गई थी। मारी में जिमरीलिम, ये देखिए जिमरीलिम का राजमहल 1810 से 1760 ईसा पूर्व के बीच का ये राजमहल का जो है ये देखिए रेखाचित्र दिया गया है कि सभागार, भीतरी आंगन, सिंहासन कक्ष ये किस तरह से होते थे। देखिए यहाँ पर प्रांगण है और लिपिक कार्यालय बेंचों और मिट्टीदानों के साथ मिट्टीदानों में पट्टिकाएं रखी जाती थीं। जिमरीलिम का मारी स्थित राजमहल दोस्तों, ये मारी का विशाल राजमहल वहाँ के शाही परिवार का निवास स्थान तो था ही, साथ ही प्रशासन और उत्पादन विशेष रूप से कीमती धातुओं के आभूषणों के निर्माण का भी प्रमुख केंद्र था। अपने समय में वो इतना प्रसिद्ध था कि उसे देखने के लिए उत्तरी सीरिया का एक छोटा राजा आया। वह अपने साथ मारी के राजा जिमरीलिम के नाम उस एक अन्य राजा का परिचय पत्र लेकर वहां आया था। दैनिक सूचियों से पता चलता है कि राजा के भोजन की मेज पर हर रोज भारी मात्रा में खाद्य पदार्थ पेश किए जाते थे। आटा, रोटी, मांस, मछली, फल, मदिरा और बियर। वह संभवतः अपने साथियों के साथ सफ़ेद पत्थर जड़े आंगन में बैठकर बाकायदा भोजन करता था। नक्शा देखने से आपको पता चलेगा कि राजमहल का सिर्फ एक ही प्रवास प्रवेश द्वार था जो उत्तर की ओर बना हुआ था। उसके विशाल प्रांगण खुले हुए सुंदर पत्थरों से जड़े हुए थे और राजा विदेशी अतिथियों और अपने प्रमुख लोगों को से कमरा एक एक तीन दो में मिलता था, जहां भित्ति चित्रों को देखकर आगंतुक लोग हतप्रभ रह जाते थे। राजमहल 2.4 हेक्टेयर के क्षेत्र में एक अत्यंत विशाल भवन था जिसमें 260 कक्ष बने हुए थे। यहाँ पर दीवार पर की गई चित्रकारी यहाँ पर दर्शाई गई है। लेकिन मारी के राजाओं को सदा सतर्क और सावधान रहना पड़ता था। विभिन्न जनजातियों के चरवाहों को राज्य में चलने फिरने की इजाज़त थी, लेकिन उन पर कड़ी नज़र रखी जाती थी। और मारी नगर एक अत्यंत महत्वपूर्ण व्यापारिक स्थल भी था, जहां से होकर लकड़ी, तांबा, रागा, तेल, मदिरा और अन्य किस्मों के माल नाव के जरिए फरात नदी के रास्ते दक्षिण और तुर्की, सीरिया और लेबनान के ऊंचे इलाकों के बीच ले जाया जाता था। दक्षिणी नगरों को घिसाई पिसाई के पत्थर, चक्कियां, लकड़ी और शराब तथा तेल के पीपे ले जाने वाले जलपोत मारी में रुका करते थे। मारी के एक अधिकारी जलपोत पर जाया करते थे, उस पर लदे हुए सामान की जांच करते थे।
दोस्तों, एक नदी में 300 मदिरा के पीपे रखे जा सकते थे और उसे आगे बढ़ने की इजाज़त देने से पहले उसमें लदे माल की कीमत का लगभग 10% प्रभार वसूल करते थे, जो एक विशेष किस्म की नौकाओं में आता था। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि कुछ पट्टिकाओं में साइप्रस के द्वीप अलाशिया से आने वाले तांबे का उल्लेख मिला है। यह द्वीप उन दिन तांबे और टिन के व्यापार के लिए मशहूर था, लेकिन वहाँ रांगे का भी व्यापार होता था, क्योंकि कांसा औजार और हथियार बनाने के लिए प्रमुख औद्योगिक सामग्री था। मेसोपोटामिया के नगरों की खुदाई। दोस्तों, आज मेसोपोटामिया के पुरास्थलों के उत्खनक पहले के उत्खनकों की तुलना में बहुत अधिक कुशल, उनके कार्य की यथार्थता और परिशुद्धता का अभिलेखन स्तर बहुत ऊंचा है। इसलिए अब उस तरह के बड़े-बड़े इलाकों की खुदाई नहीं की जा सकती जैसी उर नगर में की गई थी। इसके अलावा बहुत कम पुरातत्वविदों के पास इतनी बड़ी धनराशि होती है कि एक साथ खनकों के साथ बड़े दल की खुदाई के काम पर लगा सकें। तो इस तरह तरीका अब बदल गया है। अबू सलाबिख नाम के एक छोटे कस्बे का उदाहरण लें। ये 2500 ईस्वी पूर्व में ईसा पूर्व में 10 हेक्टेयर ज़मीन पर बसा हुआ था। इसकी आबादी 10,000 से कम थी। इसकी दीवारों की रूपरेखा के ऊपरी सतहों को सर्वप्रथम खरोंच कर निकाला गया और इस प्रक्रिया में टीले की ऊपरी सतह को किसी बेलचे, फावड़े या अन्य औजार से कुछ मिलीमीटर तक खरोंचा जाता है। नीचे की मिट्टी तब भी कुछ नम पाई गई और पुरातत्वविदों ने भिन्न भिन्न रंगों, उसकी बनावट और ईंटों और दीवार की स्थिति और गड्ढों अन्य विशेषताओं का पता लगा लिया। थोड़े से घरों की खोज की गई, उन्हें खोद कर निकाला गया। पुरातत्वविदों ने पौधे और पशुओं के अवशेषों को प्राप्त करने के लिए टनों मिट्टी की छानबीन की। इनके चलते उन्हें पौधों और पशुओं की अनेक प्रजातियों का पता चला। जली हुई मछलियों की हड्डियां मिली जो बुहार कर बाहर गलियों में डाल दी गई थी। गोबर के उपलों के जले हुए ईंधन में निकले हुए पौधों के बीज और रेशे मिले थे। और एक तरह से देखिए, जलों घरों में रहने के लिए कमरे कौन से थे यह जानने के बहुत कम निष्कर्ष मिले हैं। गलियों में सुअरों के छोटे बच्चों के दांत पाए गए हैं और पुरातत्वविदों ने ये निष्कर्ष निकाला कि किसी अन्य भी मेसोपोटामियाई नगर की तरह यहाँ भी सुअर छुट्टे घूमा करते थे। एक घर के आंगन के नीचे जहाँ किसी मृतक को दफनाया गया था, सुअर की कुछ हड्डियों के अवशेष मिलते हैं, जिनसे पता चलता है कि व्यक्ति के मरणोपरांत जीवन में खाने के लिए सुअर का कुछ मांस रखा गया था। पुरातत्वविदों ने कमरे के फर्श का बारीकी से अध्ययन करने में ये जानने के लिए किया कि घर के कौन से कमरों पर पोपलार के लट्ठे, खजूर की पत्तियों और घास फूस की छतें थीं और कौन कमरे बिना किसी छत के खुले आकाश के नीचे रहते थे। दोस्तों, मेसोपोटामिया संस्कृति में शहरों का महत्व क्या है? तो मेसोपोटामिया वासी शहरी जीवन को महत्व देते थे, जहां पर अनेक संस्कृतियों और समुदायों को लोग एक साथ रहा करते थे। युद्ध में शहरों के नष्ट हो जाने के बाद वे अपने काव्यों के जरिए उन्हें याद किया करते थे।
मेसोपोटामिया के लोगों को अपने नगरों पर जितना गर्व था, उसका सबसे अधिक मर्मस्पर्शी विवरण हमको गिलगेमिस महाकाव्य के अंत में मिलता है। यह काव्य बारह पट्टिकाओं पर लिखा गया था और गिलगेमिस ने एनमर्कर के कुछ समय बाद उरुक नगर पर शासन किया था। वह एक महान योद्धा था जिसने दूर दूर तक के प्रदेशों को अपने अधीन कर लिया था, लेकिन उस समय उसको गहरा झटका लगा जब उसका एक वीर मित्र अचानक मर गया। इससे दुखी होकर वह अमरत्व की खोज में निकल पड़ा। उसने सागरों महासागरों को पार किया और दुनिया भर का चक्कर लगाया, मगर उसे अपने साहसिक कार्य में सफलता नहीं मिली। हार कर गिलगेमिस अपने नगर उरुक लौट आया और जहां वह अपने आप को सांत्वना देने के लिए शहर की चहारदीवारी के आसपास आगे चहलकदमी कर रहा था, तभी उसकी नज़र उन पक्की ईंटों पर पड़ी जिनसे उसकी नींव डाली गई थी। वह भाव विभोर हो उठा। इस प्रकार उरुक नगर की विशाल प्राचीर पर आकर उस महाकाव्य की लंबी वीरतापूर्ण और साहस भरी कथा का अंत हो गया। यहाँ गिलगेमिस एक जनजाति योद्धा की तरह यह नहीं कहता कि उसका अंत निश्चित है, पर उसके पुत्र तो जीवित रहेंगे और इस नगर का आनंद लेंगे। दोस्तों, इस प्रकार उसे अपने नगर में ही सांत्वना मिलती है जिसे उसकी प्यारी प्रजा ने बनाया था। लेखन कला की देन। हालांकि मर्मस्पर्शी कहानियों और किस्सों की तरह के वर्णन की तो मौखिक रूप से एक दूसरे को सुनाते हुए जीवित रखा जा सकता है, लेकिन विज्ञान को जीवित रखने के लिए लिखित दस्तावेज और किताबों की ज़रूरत पड़ती है। संभवतः मेसोपोटामिया की सभ्यता को दुनिया को सबसे बड़ी then है कि उसकी काल गणना और गणित की विद्वत्तापूर्ण परंपरा है। 1800 ईसा पूर्व के आसपास की कुछ पट्टिकाएँ मिली हैं जिसमें गुणा और भाग की तालिकाएं, वर्ग और वर्गमूल और चक्रवृद्धि ब्याज की सारणियाँ दी गई हैं। दो का वर्गमूल यह दिया गया है कि देखिए यहाँ पर एक प्लस चौबीस बटे साठ प्लस इक्यावन बटे साठ का स्क्वायर प्लस दस बटे साठ का क्यूब। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए कि उस समय के विद्यार्थियों को इस प्रकार के सवाल हल करने होते थे कि अगर एक खेत का क्षेत्रफल इतना इतना है और वह एक अंगुल गहरे पानी में डूबा है तो संपूर्ण पानी का आयतन बताओ। दोस्तों संपूर्ण पृथ्वी के चारों ओर चंद्रमा की परिक्रमा के अनुसार एक पूरे वर्ष का बारह महीने में विभाजन, एक महीने का बारह हफ्तों में विभाजन, एक महीने का चार हफ्तों में विभाजन, एक दिन का चौबीस घंटे में और एक घंटे का साठ मिनट में विभाजन, ये सब जो आज हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी का अचेतन हिस्सा है मेसोपोटामिया वासियों से हमें मिला है। और उस समय का उपयुक्त विभाजन सिकंदर के उत्तराधिकारियों ने अपनाया। वहाँ से वह रोम, फिर इस्लाम की दुनिया को मिला और फिर मध्ययुगीन यूरोप तक पहुँचा था। दोस्तों जब कभी सूर्य और चंद्र ग्रहण होते थे तो वर्ष, मास और दिन के अनुसार उनके घटित होने का हिसाब रखा जाता था और इस प्रकार रात को आकाश में तारों और तारामंडल की स्थिति पर बराबर नज़र रखते हुए उनका हिसाब रखा जाता था। मेसोपोटामिया वासियों की इन महत्वपूर्ण उपलब्धियों में से एक उपलब्धि संभव नहीं होती यदि लेखन कला और विद्यालय जैसी संस्थाओं का अभाव होता, जहां विद्यार्थीगण पुरानी लिखित पट्टिकाओं को पढ़ते और उनकी नकल करते थे। तो ये सोचना गलत होगा कि मेसोपोटामिया के शहरी लोग आधुनिक तौर तरीकों से परिचित नहीं थे। अंत में हमें उन दो प्रकार के प्रारंभिक परिवर्तनों का अवलोकन करना चाहिए जिनके द्वारा अतीत के प्रलेखों और परंपराओं को खोजने और सुरक्षित रखने की कोशिश की गई थी। एक पुराकालीन पुस्तकालय। दोस्तों, लौह युग में उत्तरी प्रदेशों के असीरियाई लोगों ने एक साम्राज्य की स्थापना की जो 720 से 610 ईस्वी तक पूर्वी 610 ईसा पूर्व तक अपनी उन्नति के शिखर पर रहा। ये साम्राज्य मिस्र तक फैला था और राज्य की अर्थव्यवस्था उन दिनों लूटमार की हो गई, क्योंकि अधीनस्थ प्रजाजनों को दबाकर उनसे खाद्य सामग्री, पशु, धातु और शिल्प की वस्तुओं के रूप में बेगार और नजराना जबरदस्ती लिया जाने लगा। बड़े बड़े असीरियाई शासक जो बाहर से आकर बसे थे, दक्षिणी क्षेत्र बेबीलोनिया को उच्च संस्कृति का केंद्र मानते थे और उनमें से आखिरी राजा असुर बनिपाल ने उत्तर स्थित अपनी राजधानी निनवे में एक पुस्तकालय की स्थापना की। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि इसमें उसने इतिहास, महाकाव्य, शकुन साहित्य, ज्योतिष विद्या, स्तुतियों और कविताओं की पट्टिकाओं को इकट्ठा करने का बहुत प्रयत्न किया और उसमें सफल रहा। दोस्तों, सुमेरियन भाषा यद्यपि 1800 ईसा पूर्व तक बोली जानी बंद हो गई थी, लेकिन विद्यालयों में यह शब्दावलियों, संकेत सूचियों के द्वारा अब भी पढ़ाई जाती थी। एक तरह से गिलगमेश के महाकाव्य में जैसी महत्वपूर्ण पट्टिकाओं की प्रतियां तैयार की गईं। प्रतियां तैयार करने वाले उनमें अपना नाम और तिथि लिखते थे और कुछ पट्टिकाओं के अंत में असुर बनिपाल का उल्लेख भी मिलता है। मैं असुर बनिपाल, ब्रह्मांड का सम्राट, असीरिया का शासक, जिसे देवताओं ने विशाल बुद्धि प्रदान की है, जिसने विद्वानों के पांडित्य के गूढ़ ज्ञान को प्राप्त करने में सफलता प्राप्त की है, मैंने देवताओं के बुद्धि विवेक को पट्टिकाओं पर लिखा है और मैंने पट्टिकाओं की जांच की और उन्हें संग्रहित किया। मैंने उन्हें निनवे स्थित अपने इष्ट देव नाबू के मंदिर के पुस्तकालय में भविष्य के उपयोग के लिए रख दिया है। भविष्य में उपयोग के लिए रख दिया है, अपने जीवन के लिए, अपनी आत्मा के कल्याण के लिए और अपनी शाही सिंहासन की नींव को मजबूत बनाने रखने के लिए। इससे भी महत्वपूर्ण काम था कि इन पट्टिकाओं की सूची तैयार करने का। इसके लिए एक टोकरी भर पट्टिकाओं को मिट्टी के लेबल से इस प्रकार अंकित किया गया कि असंख्य पट्टिकाएं भूत प्रेत निवारण विषय पर अमुक व्यक्ति द्वारा लिखी गईं। असुर बनिपाल के पुस्तकालय में कुल मिलाकर एक हज़ार मूल ग्रंथ थे और लगभग तीस हज़ार पट्टिकाएं थीं जिन्हें विषयानुसार वर्गीकृत किया गया था। दोस्तों, गैर और एक आरंभिक पुरातत्ववेत्ता तो दक्षिणी कछार के एक सूरवीर नैबोपोलासर ने बेबीलोनिया के 625 ईसा पूर्व में असीरियाई आधिपत्य से मुक्त कराया और उसके उत्तराधिकारियों ने अपने राज्य क्षेत्र का विस्तार किया और बेबीलोन में भवन निर्माण की परियोजनाएं पूरी की। उस समय से लेकर पाँच सौ उनतालीस ईसा पूर्व में रोमन के एकेमेडिन लोगों द्वारा विजित होने के बाद 331 ईसा पूर्व में सिकंदर से पराजित होने तक बेबीलोन दुनिया का एक प्रमुख शहर बना रहा। इसका महत्वपूर्ण क्षेत्रफल जो था 850 हेक्टेयर से अधिक था, जिसकी चार दीवार तिहरी थी। इसमें बड़े-बड़े राजमहल और मंदिर मौजूद थे।
एक जिगुरात यानी सीढ़ीदार मीनार थी और नगर के मुख्य अनुष्ठान केंद्र तक शोभा यात्रा के लिए एक विस्तृत मार्ग बना हुआ था। नेबोनिडस स्वतंत्र बेबीलोन का अंतिम शासक था। उसने लिखा है कि उर के नगर देवता ने उसे सपने में दर्शन दिए और सुदूर दक्षिण के उस पुरातन शहर का कार्यभार संभालने के लिए एक महिला पुरोहित को नियुक्त करने का आदेश दिया। उसने लिखा, चूँकि बहुत लंबे समय से महिला उच्च पुरोहित का प्रतिष्ठान भुला दिया गया था, उसके विशिष्ट लक्षणों को कहीं नहीं बताया गया है। मैंने दिन पर दिन उसके बारे में सोचा। वह आगे कहता है कि उसे एक बहुत पुराने राजा, जिसका शासनकाल हम आज 1150 ईसा पूर्व के आसपास मानते हैं, का पट्टा लेख मिला और उस पर उसने महिला पुरोहित की आकृति अंकित देखी। उसने उसके आभूषण और वेशभूषा को ध्यानपूर्वक देखा, फिर उसे अपनी पुत्री को वैसी ही वेशभूषा से सुसज्जित कर महिला पुरोहित के रूप में प्रतिष्ठित किया। एक अन्य अवसर पर नेबोनिडस के आदमी उसके पास एक टूटी हुई मूर्ति लाए जिस पर अक्कद के राजा सारगोन का नाम खुदा था। आज हम जानते हैं कि उस राजा ने 2370 ईसा पूर्व के आसपास शासन किया और नेबोनिडस और निसंदेह अनेक बुद्धिजीवियों ने भी प्राचीन काल के इस महान राजा के बारे में सुन रखा था। नेबोनिडस ने महसूस किया कि उसे उस मूर्ति की मरम्मत करानी चाहिए। वो लिखता है कि देवताओं के प्रति भक्ति और राजा के प्रति अपनी निष्ठा के कारण मैंने कुशल शिल्पियों को बुलाया और उसका खंडित सिर बदलवा दिया। तो दोस्तों देखिए किस प्रकार से विश्व इतिहास के जो काल रेखा है कैसे चली। लगभग 7000 से 6000 ईसा पूर्व में उत्तरी मेसोपोटामिया के मैदानों में खेती की शुरुआत हुई। 5000 ईसा पूर्व में दक्षिणी मेसोपोटामिया में सबसे पुराने मंदिरों का बनना शुरू हुआ। 3200 ईसा पूर्व में लेखन कार्य की शुरुआत मेसोपोटामिया में हुई और 3000 ईसा पूर्व में उरूक का एक विशाल नगर के रूप में विकास हुआ और कांसे के औजारों के इस्तेमाल में बढ़ोतरी हुई। लगभग 2700-2500 ईसा पूर्व में आरंभिक राजाओं का शासनकाल, जिसमें गिलगेमिस जैसे पौराणिक राजा भी शामिल हैं, और 2600 ईसा पूर्व में कीलाकार लिपि का विकास हुआ। 2400 ईसा पूर्व में सुमेरियन के स्थान पर अक्कदी भाषा का प्रयोग हुआ और 2370 ईसा पूर्व में सारगोन अक्कद सम्राट बना। लगभग 2000 ईसा पूर्व में सीरिया और तुर्की मिस्र तक कीलाकार लिपि का प्रसार हुआ और देखिए मारी और बेबीलोन का उद्भव 2000 ईसा पूर्व के आसपास हुआ। लगभग 1800 ईसा पूर्व में गणितीय मूल पाठों की रचना हुई। अब सुमेरियन बोलचाल की भाषा नहीं थी। लगभग 1100 ईसा पूर्व में असीरियाई राज्य की स्थापना हुई और 1000 ईसा पूर्व में लोहे का प्रयोग हुआ। 720 से 610 ईसा पूर्व में असीरियाई साम्राज्य अस्तित्व में था। 668 से 627 ईसा पूर्व में असुर बनिपाल का शासन था। 331 ईसा पूर्व में सिकंदर ने बेबीलोन को जीता था और लगभग पहली शताब्दी ईस्वी में अक्कदी भाषा और कीलाकार लिपि के प्रयोग में अक्कदी भाषा और कीलाकार लिपि पहली शताब्दी तक प्रयोग में रही और 1850 में कीलाकार लिपि के अक्षरों को पहचाना और पढ़ा गया था। तो दोस्तों ये था ग्यारहवीं कक्षा के इतिहास, विश्व इतिहास के कुछ विषय का दूसरा अध्याय, लेखन कला और शहरी जीवन। इसमें हमने मेसोपोटामियन सभ्यता के बारे में विस्तार से जाना कि वहाँ पर शहरी जीवन और लेखन कला का प्रसार कैसे हुआ। अध्याय आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।